नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत आप सब लोगों का jeevan utsah news के इस लाइव सेशन में। मैं रमेश शर्मा आज फिर से आप लोगों का स्वागत करता हूं और आज फिर हम चर्चा करते हैं पंचायतों में फैले हुए भ्रष्टाचार से एक आम आदमी कितना परेशान है, क्यों परेशान है, आखिर उसकी गलती क्या है। आज इस लाइव में हम कुछ ऐसे पॉइंट्स पर बात करेंगे जिन पॉइंट्स को अगर आप समझ गए तो आपको ये बात बिल्कुल स्पष्ट हो जाएगी कि पंचायतों में भ्रष्टाचार का एक ये भी एक बड़ा कारण है। आप सब लोगों से निवेदन है कि जल्दी से आप हमारे साथ जुड़ जाएं और इस लाइव स्ट्रीम को शेयर करें ज्यादा से ज्यादा लोगों तक, ताकि आज हम चर्चा कर सकें इस विषय पे। हमारी जिंदगी का, हमारे जीवन का, हमारे समाज का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा है पंचायतें। और पंचायतें सीधा कहीं ना कहीं बिलोंग करती हैं एक आम आदमी से, गरीब आदमी से, उस व्यक्ति से जो अपने हक के लिए, अपने विश्वास के लिए, अपनी जिंदगी के लिए उनके पास कुछ ना कुछ मांगने जाता है। आज इस व्यवस्था पे हम बात करेंगे कि आखिर इस पंचायतों में भ्रष्टाचार के कारण क्या होते हैं, पंचायतों में किस व्यक्ति का क्या रोल होता है, किस व्यक्ति को आपने किस तरह की पदवी देकर किस लिए नियुक्त किया होता है और आपका प्रतिनिधि ही अगर उसमें इन्वॉल्व हो तो क्या होता है और पंचायतों में किस किस व्यक्ति का पूरा रोल होता है। आज इस लाइव स्ट्रीम पे हम बात करेंगे। जल्दी से आप हमारे साथ जुड़ जाइए और इस लाइव स्ट्रीम को शेयर कीजिए। यदि आप अभी तक jeevan utsah news को फॉलो नहीं करते हैं तो प्लीज फॉलो कीजिए, हमारे फेसबुक पेज पर jeevan utsah news सर्च कीजिए। और यदि आप हमें यूट्यूब पे सर्च अभी सब्सक्राइब नहीं कर किया हुआ है तो वहां पर भी आप हमें सब्सक्राइब करें jeevan utsah news सर्च करके। अब आप इंस्टाग्राम पे भी हमें फॉलो कर सकते हैं, वहां पर भी आप हमारे वीडियोस को, हमारी खबरों को देख सकते हैं। दोस्तों, jeevan utsah news एक ऐसा चैनल है जो एक आम आदमी की आवाज को उठाने के लिए पूर्ण रूप से प्रयास करता है और ईमानदारी से प्रयास करता है, दिल से प्रयास करता है। किसी भी जगह पर जहां एक आम आदमी की बात नहीं सुनी जा रही है, हम वहां तक पहुंचने का प्रयास करते हैं। यह बात अलग है कि हर व्यक्ति हर तक नहीं पहुंच सकता, इसके लिए भी बहुत सारी चीजें हमारे सामने बंदिश हो जाती हैं क्योंकि हर व्यक्ति तक पहुंचना संभव नहीं होता है। लेकिन फिर भी हम प्रयास कर रहे हैं कि धीरे धीरे उस जगह पर पहुंचा जाए। दोस्तों, उन कारणों पे हम पहले बात करते हैं। सबसे पहले पंचायत में किन लोगों का क्या रोल होता है, हम इस पे बात करते हैं। आपकी पंचायत में सबसे पहले सचिव होते हैं, सेक्रेटरी जिनको आप बोलते हैं, जो पंचायत सचिव जिनको कहा जाता है। ये कौन होते हैं? पंचायत सचिव एक तरह से सरकार का एक नुमाइंदा है। जिस तरह से आपके अधिकारी होते हैं, बीडीओ होते हैं, डीसी होते हैं, एसडीएम होते हैं, इस तरह से आगे आपके सरकार के एक सेक्रेटरी नियुक्त किए होते हैं सरकार ने। तो जो सेक्रेटरी हैं वो पंचायतों का जितना भी लेन देन होता है, जितना भी कार्य होता है, उन सारे कार्यों को व्यवस्थित करने की एकमात्र चाबी है। और मैं इस मुद्दे पे आऊंगा लास्ट में, इन सचिवों की, सेक्रेटरीज की कहां पर मिस्टेक हो रही है और कहां पर ये करप्शन को बढ़ावा दे रहे हैं, मैं आऊंगा। और आज इस विषय पे बहुत चर्चा करते हुए महत्वपूर्ण बात मैं आपके बीच में करूंगा और आप इस बात को समझेंगे। सरकारों को इसको लेकर बहुत बड़े स्तर पर काम करना होगा। देखिए, मैंने जैसे आपको बताया कि पंचायतों में एक सचिव होते हैं, सचिव के बाद में प्रधान होते हैं, लेकिन प्रधान और सचिव पैरेलल बॉडी होते हैं। ये सचिव सरकार का नुमाइंदा होता है और ये प्रधान पब्लिक का नुमाइंदा होता है। यानी पब्लिक की समस्याओं को प्रेजेंट करने के लिए प्रधान होते हैं और उन समस्याओं को सचिव तक ले जाने के लिए ये पुल का कार्य करते हैं। यानी प्रधान आपके द्वारा चुना गया एक ऐसा व्यक्ति है जो आपकी समस्याएं सेक्रेटरी तक भेजता है और सेक्रेटरी उन सारी क्रियाओं को, सारी चीजों के लिए फंड अरेंज करते हुए या सरकार से जो फंड आते हैं उनको व्यवस्थित करता है ताकि प्रधान जो पैसे लगा रहे हैं उनकी वो व्यवस्था कर सके, उनको वो संभाल सके, उनका अकाउंटिंग कर सके। लेकिन इन दोनों बॉडीज के साथ साथ में हर गांव, जैसे एक पंचायत में मान लीजिए चार पांच गांव होते हैं, तो चार पांच गांव के लिए हर गांव का हर वार्ड बना होता है और वार्ड पंच के रूप में एक व्यक्ति को प्रतिनिधि बनाया होता है ताकि प्रधान क्योंकि हर गांव तक नहीं पहुंच पाएगा, हर वार्ड तक नहीं पहुंच पाएगा, इसलिए वार्ड पंच एक गांव का वार्ड का प्रतिनिधि बनाया जाता है और उस प्रतिनिधि के माध्यम से प्रधान तक आपकी जरूरतें, आपकी समस्याएं भेजी जाती हैं। यानी प्रधान और वार्ड पंच एक कड़ी है, वो कड़ी गांव से पंचायत तक जुड़ी होती है और ये दोनों कड़ियां मिलकर सचिव के पास जाकर सचिव के माध्यम से सारे काम करवाती हैं। ये बड़ा सिंपल सा लॉजिक है, आपको समझ में आ गया। प्रधान कौन होते हैं, वार्ड पंच कौन होते हैं, सेक्रेटरी कौन होते हैं, ये तीन कड़ियां हैं। इसके बाद ब्लॉक की तरफ से तकनीकी सहायक होते हैं, जेईज होते हैं, बीडीओ होते हैं, बीडीओ के बाद में और बहुत सारे अधिकारी होते हैं, जिला पंचायत अधिकारी होते हैं, मतलब एसडीओ, बहुत सारे लोग होते हैं अलग अलग तकनीकी विषय पे, एडमिनिस्ट्रेशन विषय पे, हालांकि एसडीएम भी होते हैं, डीसी भी होते हैं, मतलब पूरा एक तंत्र बना हुआ है। लेकिन दोस्तों, पंचायतों में भ्रष्टाचार का एक और भी कारण बड़ा है। आपका जो प्रतिनिधि है, जो प्रधान है, वार्ड पंच है, यदि उनकी नीयत खराब है, यदि वो बेईमानी करने पे उतर गए हैं, तो फिर सचिव के पास पावर है कि उनको ठीक कर सकें, या फिर यदि सचिव बेईमानी करने के लिए उतर चुका है या करना चाहता है तो प्रधान और वार्ड पंच इसके पूरे एक विरोध हैं, कहीं ना कहीं वो उसको रोक सकते हैं। लेकिन अब होता क्या है, सचिव, प्रधान, वार्ड पंच, उप प्रधान, ये सारे लोगों में से अगर एक दो लोग भी विरोधी हो जाएं तो अब ये मोनोपोली करते हैं कि उस आदमी को बाहर से निकालकर डायरेक्ट प्रधान और वार्ड पंच मिलकर काम करना शुरू कर देते हैं। यानी उप प्रधान यदि ईमानदार है, अगर वो कहीं रोड अटका रहा है, उसको साइड करके वो डायरेक्टली गांव में इन्वॉल्व हो जाते हैं। और यदि वार्ड पंच ईमानदार है तो वार्ड पंच से बिना पूछे उप प्रधान और प्रधान अगर कहीं उनकी नीयत खराब हो तो वहां पर आकर काम कराना शुरू कर देते हैं और वार्ड पंच को दरकिनार कर देते हैं। और अगर कहीं सचिव ईमानदार है तो उसको नेताओं से मिलकर प्रधान और उप प्रधान वहां से ट्रांसफर करा देते हैं और वहां पर कोई ऐसा व्यक्ति लाने का प्रयास करते हैं जो व्यक्ति उनके साथ उनके साथ मिलके हुए कार्य करे। ये तो एक गणित में एक पंचायत की बात नहीं कर रहा हूं, सबकी बात कर रहा हूं। लेकिन दोस्तों अब मजे की बात आती है, वो ये, आपका प्रधान कितने साल के लिए चुना जाता है? पांच वर्ष के लिए। उप प्रधान पांच वर्ष के लिए, वार्ड पंच पांच वर्ष के लिए, यानी ये लोग पांच वर्ष के लिए नियुक्त किए जाते हैं। लेकिन असली मुद्दा ये आता है कि पंचायतों के सचिवों की भी एक समय सीमा है कि वो तीन साल से ज्यादा एक पंचायत में नहीं रह सकते। सवाल मेरा यह है कि बहुत सारी पंचायतें ऐसी हैं जहां सचिव पिछले तीन की बजाय पांच साल, सात साल और दस दस वर्षों से उसी पंचायत में बैठे हुए हैं। क्यों? मैं हिमाचल प्रदेश सरकार से यह पूछना चाहता हूं, क्या आप लोगों ने कभी यह चेक किया है कि एक सचिव जो पिछले पांच सालों से एक ही पंचायत में बैठा हुआ है उसको किसका सपोर्ट है, उसका ट्रांसफर क्यों नहीं किया जाता है? क्योंकि सचिवों का एक नियम है कि वो अपने गांव जहां के वो रहने वाले हैं उस गांव के एक पंचायत इधर, एक पंचायत इधर, इन दोनों पंचायतों में अपॉइंट नहीं हो सकते, लेकिन उसके अगले गांव में कहीं भी उनको अपॉइंट किया जा सकता है। ऐसे में एक बड़ा प्रश्न ये आता है कि पांच पांच साल से, दस दस साल से जो सेक्रेटरी राजनेताओं की, कुछ बेईमान लोगों की, कुछ भ्रष्ट लोगों की सपोर्ट लेकर बैठे हुए हैं, सरकार उनके ऊपर क्यों कार्रवाई नहीं कर रही है और क्यों सरकार उनको वहां से नहीं हटा रही है? मैं आपको इसका कारण बताता हूं, ये भ्रष्टाचार का कारण कैसे बनता है। क्योंकि जब कोई व्यक्ति लगातार एक साल, दो साल, तीन साल किसी जगह पर रहता है तो उसके बहुत सारे लोगों से रिलेशंस बन जाते हैं। इसलिए सरकार की पॉलिसी ये कहती है कि किसी व्यक्ति को मैक्सिमम दो या तीन साल से ज्यादा एक स्टेशन पे नहीं रखना चाहिए किसी भी कर्मचारी, किसी भी अधिकारी को, ताकि उसका मेल जोल ज्यादा लोगों के साथ ना हो, उसका भाईचारा ज्यादा लोगों के साथ ना हो, क्योंकि भाईचारा जहां होता है वहीं पर करप्शन की शुरुआत होती है। तो सबसे पहले आप लोगों को जागना पड़ेगा। यदि आपकी पंचायत के सचिव तीन साल से ज्यादा आपकी पंचायत में बैठे हुए हैं तो आप लोगों को विरोध करना पड़ेगा और सरकारों को लिख कर देना पड़ेगा कि ये सचिव तीन साल से ज्यादा यहां पर किस आधार पर बैठे हैं, क्योंकि उन लोगों को, देखिए मैं बोल नहीं रहा हूं, बिल्कुल सच बता रहा हूं, बहुत सारे लोगों को राजनेता, मैं घटिया नेताओं को बोला, अरे सर काय के नेता जो जनता की नहीं सुनते हैं, जनता का हित की बात नहीं करते हैं, मैं उनको नेता मानता ही नहीं हूं। वो घटिया नेता, वो बाईहाथ नेता जो कर्मचारियों को अपने फायदे के लिए, अपने टटपूंजिए लोगों के लिए, अपने चाटुकार लोगों को केवल फायदा देने के लिए काम करते हैं, ऐसे नेताओं को इस समाज में नेता बनने का कोई अधिकार नहीं है। क्योंकि नेता तो वह है जो हमारे समाज के लिए, अपने लोगों के लिए, जो लोगों ने विश्वास उस पर किया है, जो लोग उसको वोट देकर जिताते हैं, उनके हितों के लिए काम करे, ना कि केवल चार चाटुकार, चार चमचे और चार उन बेईमान लोगों के लिए काम करे और उनकी गुलामी करे कि वो आपको वोट दिला देंगे। आप लोगों को जागना होगा। आपके चुने हुए प्रतिनिधि, चाहे वो प्रधान हो, चाहे वो वार्ड पंच हो, चाहे वो उप प्रधान हो, यदि आपके साथ गलत करने का प्रयास करते हैं तो ये आपके मुंह पे तमाचा है, आम जनता के मुंह पे तमाचा है। क्योंकि जिस आदमी को हमने चुना है अपना नौकर बनने के लिए, अपना सेवक बनने के लिए, अपना प्रतिनिधि बनने के लिए, अगर वो व्यक्ति हमारे साथ बेईमानी करने का प्रयास कर रहा है, हमारी पंचायत में गलत तरीके से कार्य कर रहा है, तो उस व्यक्ति को वहां पर किसी भी तरह से माफ करना गुनाह है। इसलिए आपको जागना होगा, आपको अपनी आवाज बुलंद करनी होगी, आपको अपने अधिकारों के लिए लड़ना होगा। इन बेईमान चाटुकार लोगों का, ये जो आपके साथ बेईमानी करने का प्रयास करते हैं, वोट आपसे लेते हैं, हाथ आपके आगे जोड़ते हैं, पैर आपके आगे पड़ते हैं, और जब जीत जाते हैं तो आपको आंख दिखाते हैं। ये तो साहब वो वाली बात होगी कि मैंने अपने घर में कुत्ता खरीदा, उसको मैंने रोटी खिलाई, दूध पिलाया, उसको पाला पोसा बना के हट्टा कट्टा कर दिया, और साला एक दिन मुझे ही काटने चल पड़ा। अरे ऐसे कुत्ते को क्या करोगे बताइए? जब एक कुत्ते को आप बाहर भगा सकते हो तो ऐसे बेईमान प्रतिनिधियों को, ऐसे चोर लोगों को, ऐसे ठग लोगों को क्यों बाहर नहीं निकालेंगे? विरोध करिए उन लोगों का। और जो सचिव अपनी जनता जो सरकार की जिम्मेवारियां मिली हुई उनको, जो उनकी नौकरी उनको मिली हुई है, उस नौकरी की ड्यूटी अगर नहीं निभा रहे हैं और पांच पांच सालों से, दस दस सालों से एक पंचायत में बैठे हुए हैं, उन लोगों के लिए यह सीधा सीधा संदेश है। सरकार से मेरा निवेदन है, उपायुक्त जिलों के जितने भी हैं उनसे मैं आप निवेदन करना चाहता हूं कि आप लोग इस पे कार्रवाई कीजिए। जो सचिव तीन साल से ज्यादा पंचायतों में बैठे हैं उनको ट्रांसफर किया जाए वहां से, ताकि जो लोग भाईचारे में उनके साथ मिले हुए हैं और मिलीभगत करने का प्रयास करते हैं उनकी चेन टूटे। सरकार क्यों इस तरह की चीजें नहीं कर रही है? जब आपके नियम कहते हैं कि आप दो से तीन साल से मैक्सिमम किसी आदमी को नहीं रखेंगे, तो क्यों ऐसे हो रहा है? मैं jeevan utsah news के माध्यम से हर ब्लॉक के अंदर ये एक सूचना मांगना चाहूंगा कि बताइए आपके सचिव कितने सालों से किस किस पंचायत में कौन कौन बैठा है। सर, मोर देन तीस से पचास परसेंट सचिव पिछले पांच पांच सालों से, दस दस वर्षों से एक ही पंचायत में बैठे हुए हैं और मिलीभगत करके लोगों का शोषण कर रहे हैं। jeevan utsah news का हमेशा यह प्रयास है कि आवाज बुलंद करके बोला जाए, क्योंकि यहां पर बात उन लोगों की है, उस समाज की है जो निर्माण करता है नेताओं का, जो निर्माण करता है इस देश का। अगर उस व्यक्ति के साथ अन्याय हो रहा है तो हम तो पूछेंगे, हम तो बोलेंगे, क्योंकि jeevan utsah news आवाज है उस व्यक्ति की, आवाज है उस व्यक्ति, आम आदमी की जो निराश हो चुका है, जो भ्रष्टाचार में इस तरह से फंस चुका है, वो अन्याय में इस तरह से पिस रहा है कि अपने आप को अकेला महसूस कर रहा है। मैं आप लोगों से ये निवेदन करना चाहूंगा कि मैं भी खुद को अकेला महसूस करता हूं, पर आप लोगों का साथ जब मिलता है तो मैं खुद को बहुत पॉजिटिव फील करता हूं। मुझे लगता है कि और मेहनत करनी पड़ेगी, मुझे लगता है कि और विश्वास के साथ आप लोगों के लिए लड़ना पड़ेगा, क्योंकि जब तक आप लड़ेंगे नहीं तब तक आपको हक नहीं मिलेगा। लड़ने का मतलब लड़ाई और झगड़ा नहीं है, लड़ने का मतलब है अपनी योग्यताओं को निखारना, लड़ने का मतलब है अपने विश्वास को जगाना, और लड़ने का मतलब है अपने will power के साथ में अपने हक के लिए खड़े हो जाना। कौन ऐसा व्यक्ति है जो आपको आपके हक से वंचित रख सकता है? बस जरूरत है आपको जागने की, जरूरत है आपको अपने विश्वास की, और जरूरत है साफ नीयत की। क्योंकि अगर आपकी नीयत साफ है तो दुनिया का कोई व्यक्ति आपको टस से मस नहीं कर सकता। हां, परेशानियां जरूर हो सकती हैं, आपके लिए दिक्कतें जरूर हो सकती हैं, पर अगर आप ईमानदारी से अपनी आवाज उठाकर संगठित हो जाएं, देखिए एकता में बल है, यूनियन is strength. एक उंगली को कोई भी मोड़ सकता है, लेकिन एक मुट्ठी जब बन जाती है तो बड़े बड़े लोग उसके आगे झुक जाते हैं।
करप्शन चाहे कितना भी हो, इनजस्टिस चाहे कितना भी हो रहा हो, यदि आप इकट्ठे हो जाएं, एक हो जाएं, क्योंकि मैं बार बार बोलता हूं, जब बेईमान लोग एक हो सकते हैं तो सर आप क्यों इकट्ठे नहीं हो सकते? उठिए, जागिए और मिल जाइए, हो जाइए एक। अरे एक गांव में क्या चार पांच लोग भी आपके पास नहीं है जो मिल सके? एक गांव में क्या पांच सात दस लोग भी ऐसे नहीं है जिनको ये लगता है कि हमें एक होकर अपने हक के लिए लड़ना है? सर बहुत लोग मिलेंगे। जरूरत है आपको एक पर खड़े होने की। खड़े हो जाइए और जोड़िए लोगों को अपने साथ में। jeevan utsah news आपके साथ है, क्योंकि हर व्यक्ति को मैं सेवाएं नहीं दे पाऊंगा। मेरे पास बहुत सारे लोगों के कॉल आते हैं, सोलन से, मंडी से, चंबा से, कांगड़ा से, सिरमौर से, यूपी से, बिहार से, राजस्थान से, छत्तीसगढ़ से, उत्तराखंड से। सर ऐसी कोई जगह नहीं होगी जहां से लोग मुझे कॉल नहीं करते होंगे और वो ये कहते हैं कि सर हमारे यहां भी यही हाल है, आप आइए, आप अपना कोई आदमी भेजिए। लेकिन सर करें तो करें क्या, लोग बोलने वाले मिलते ही नहीं है। अरे आप तो मिलिए, आप तो जुड़िए, आप तो साथ में खड़े होइए, फिर देखते हैं आवाज कहां से कहां तक जाती है। एक दिन ये बेईमान लोग आपके सामने समर्पण कर देंगे, पर जरूरत है आपको संगठित होने की, हम सबको एक होकर एक आवाज में बोलने की कि ये देश हमारा है, ये चोर और बेईमान लोगों का नहीं है। चोर और बेईमानों की जगह जेल में है। आम आदमी जो पिस रहा है उसका कसूर क्या है? बातें बहुत हैं, दर्द बहुत हैं, बहुत कुछ बोल सकते हैं, लेकिन एक ही बात बोलना चाहूंगा, उठिए, अपने अधिकारों के लिए लड़िए, आवाज उठाइए, सरकारें झुकेंगी। क्यों पांच पांच सालों से, दस दस सालों से वहां पर प्रतिनिधि इंटरप्ट नहीं कर रहे हैं? क्यों सेक्रेटरीज पंचायतों में पांच पांच दस सालों से बैठे हुए हैं? इस मुद्दे के साथ मैं आपको लेकर चल रहा हूं और जल्दी इसको लेकर सवाल पूछे जाएंगे, जल्दी इसको लेकर बात की जाएगी। आप लोगों का साथ बना रहना चाहिए। jeevan utsah news के साथ आप इसी तरह से बने रहिए और इस खबर को शेयर जरूर कीजिएगा। पता नहीं आपके शेयर करने से कितने लोग शेर बन जाएं, क्योंकि अगर शेर बन गए तो ये जो चोर गीदड़ है ना, इनको दुबकते हुए रास्ता नहीं मिलेगा। सर शेयर जरूर कीजिएगा प्लीज, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, फेसबुक पे आप फॉलो कर लीजिए और इंस्टाग्राम पे भी अब आप हमारे वीडियोस को लाइक और शेयर कीजिएगा, वहां पर भी हमारे चैनल को फॉलो कीजिए। आपका सहयोग हमारे साथ तो डरने की क्या बात। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।